Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं Uric Acid और Joint Pain को ठीक करने का सही तरीका क्या है। इसके बहुत से तरीके हैं Joint Pain को और Uric Acid को ठीक करने के लिए, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि ये Joint Pain होता क्यों है, किन कारणों से होता है, ये Uric Acid किन कारणों से होता है और इन्हें ठीक करने का सही तरीका क्या है। हमारी बॉडी में एसिड के तेज़ाब के बढ़ने से, क्योंकि हम गलत खान-पान खा रहे हैं, उसी कारण से हमारी बॉडी में एसिड बढ़ जाता है, एसिडिटी बढ़ जाती है। ये कहें तो हमारी बॉडी में एसिडिटी बढ़ने से किसी भी पार्ट में, किसी भी हड्डी के पास Uric Acid यानी कि गाउट एक इकट्ठा होने लगता है और वो Uric Acid का नाम बन जाता है, एक बीमारी बन जाती है। और लंबे टाइम तक जब Uric Acid हमारी बॉडी में रहने लगता है तो ये आगे चलकर Joint Pain का रूप ले लेती है। यानी कि हमारी बॉडी में एसिड का बढ़ना, Uric Acid और Uric Acid का बढ़ना Joint Pain का रूप लेता है। इसीलिए हमें चाहिए कि हम अपनी बॉडी से एसिड, अपनी बॉडी में एसिड को नहीं बनने दें और Uric Acid को ही न बनने दें, ताकि Joint Pain हो ही नहीं। तो आज आपको ऐसा फॉर्मूला बताया जा रहा है जो कि Uric Acid और Joint Pain को ठीक करेगा, यानी आपकी बॉडी में एसिड को इकट्ठा नहीं होने देगा। और जिनको ये प्रॉब्लम है उन्हें इस फॉर्मूले को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। इसमें आपको लौकी का जूस यूज़ करना है। लौकी का जूस, इसमें लौकी का जूस होता है ना, जो हमारी बॉडी से सारे के सारे टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का काम करता है और यही काम अजवाइन करती है। और काली मिर्च जो होती है वो हमारी बॉडी में वात को इकट्ठा नहीं होने देती। इन तीनों के समेल से, इन तीनों के संगम से, इन तीनों को मिक्स करने से जो चीज़ तैयार होती है वो Uric Acid यानी कि एसिड को इकट्ठा होने से रोकती है। तो इसके लिए आपको एक गिलास लौकी का जूस चाहिए और इसमें आधा चम्मच अजवाइन को रोस्ट करके उसका पाउडर बना लेना है। उस पाउडर को आधा चम्मच इस लौकी जूस में मिक्स करना है और दो चुटकी काली मिर्च मिक्स करनी है। इनको अच्छे से मिक्स करके सुबह खाली पेट पी सके तो बहुत अच्छा है, नहीं तो दिन में किसी भी टाइम खाली पेट आप इसे पी लीजिए। ऐसा पीने से बॉडी में किसी भी टाइप के टॉक्सिन्स इकट्ठे नहीं होंगे, किसी भी टाइप का एसिड इकट्ठा नहीं होगा, जो कि Uric Acid का रीज़न बनता है, जो कि Joint Pain का रीज़न बनता है। ये बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आजमाया हुआ तरीका है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। अगर आप इसी वीडियो को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पंजाबी में लिंक दिया गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको ये अच्छी लगी है और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेम टाइम यानी कि सुबह के 9 बजे। तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay bye.